हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल UK study circle में। फ्रेंड्स, आज है 23 जनवरी और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे देश, दुनिया और उत्तराखंड की महत्वपूर्ण खबरों से संबंधित top 10 current affairs questions पर। साथ ही चर्चा करेंगे पिछले वीडियो के दौरान पूछे गए क्वेश्चन पर और सबसे अंत में होगा क्वेश्चन ऑफ the day यानी आज का सवाल। फ्रेंड्स, आज के वीडियो से रिलेटेड पीडीएफ के लिए आप हमारा Telegram channel UK study circle join कर सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, या फिर आप इसे अपने टेलीग्राम पर UK study circle search करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, कल है संडे, यानी कल हाँ हमारे Telegram Channel पर ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ के नवे भाग का लिंक शाम को तीन बजे डाला जाएगा। आप यदि इस टेस्ट में अपीयर होना चाहते हैं तो इस टेस्ट को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिए आपने हमारा Telegram Channel ज्वाइन करना है, वहां पर कल यानी संडे को तीन बजे लिंक दिया जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज के current affairs का वीडियो। तो फ्रेंड्स, आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ अंतर्राष्ट्रीय कॉरिडोर बनाने पर सहमति दी है? ऑप्शन है चीन, नेपाल, भूटान या फिर श्रीलंका। और सही आंसर है ऑप्शन बी, नेपाल के साथ। Land port authority of India ने भारत नेपाल सीमा पर अंतर्राष्ट्रीय कॉरिडोर बनाने पर सहमति दी है। अंतर्राष्ट्रीय कॉरिडोर बनने से दोनों देशों के बीच कॉमर्शियल वाहनों का संचालन भी हो सकेगा। इससे पहले बात कर लें, भारत सरकार द्वारा सितारगंज टनकपुर होते हुए नेपाल सीमा तक फोर लेन सड़क बनाने की मंजूरी हाल ही में दी गई थी। दोनों देशों को इस मार्ग से जोड़ने के लिए शारदा नदी पर एक पुल भी बनाया जाएगा। बात करें नेपाल की, तो नेपाल की राजधानी है काठमांडू। नेपाली मुद्रा है नेपाली रुपया। वर्तमान में नेपाल के प्रधानमंत्री हैं के पी शर्मा ओली, खड़ग प्रसाद शर्मा ओली, और राष्ट्रपति हैं विद्या देवी भंडारी। फ्रेंड्स, प्रतिशतता के आधार पर बात करें तो नेपाल विश्व का सबसे बड़ा हिंदू धर्मावलंबी राष्ट्र है और नेपाल के ही कपिलवस्तु के पास लुम्बिनी में पाँच ईसा पूर्व में गौतम बुद्ध यानी महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आज का दूसरा क्वेश्चन है, प्रदेश का सबसे लंबा फ्लाईओवर किस शहर में बनाया गया है? ऑप्शंस है हल्द्वानी में, काशीपुर में, देहरादून में या फिर हरिद्वार देहरादून में। सही आंसर है ऑप्शन डी, देहरादून में बनाया गया है। देहरादून में राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या अट्ठावन एन एच फिफ्टी एट, यहाँ पर नवनिर्मित हरिपुर कला फ्लाईओवर जो है वो प्रदेश का सबसे लंबा फ्लाईओवर है। लगभग दो किलोमीटर लंबे इस फ्लाईओवर पर 21 जनवरी से वाहनों का आवागमन शुरू हो गया है। दून हरिद्वार ऋषिकेश मार्ग पर बने इस फ्लाईओवर से मोतीचूर रेलवे क्रॉसिंग पर जाम की जो बहुत ज़्यादा समस्या होती थी, उस समस्या से निजात मिल सकेगी।
अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड स्थित निम्नलिखित में से किस छावनी को ई छावनी से जोड़ा जाएगा? ऑप्शन है रानीखेत, अल्मोड़ा, चकराता या लैंसडाउन। सही आंसर है ऑप्शन ए, रानीखेत छावनी को। उत्तराखंड में रानीखेत की ब्रिटिश कालीन छावनी को ई छावनी से जोड़ा जाएगा। छावनी पोर्टल के माध्यम से छावनी परिषद संबंधी शिकायतें दर्ज करने, लीज नवीनीकरण और विस्तारीकरण करने, इसके लिए ऑनलाइन आवेदन करने, जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र के लिए आवेदन करने, इन सभी कार्यों में सुगमता आ जाएगी। फ्रेंड्स, बात करें कि ये छावनी परिषद में चूँकि यहाँ का जो प्रशासन होता है वो छावनी परिषद द्वारा किया जाता है, इसलिए यहाँ के निवासियों को इस तरह की जो भूमि की नवीनीकरण विस्तारण कर, करना है लीज के लिए, या जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र बनाना है, या और इस तरह की जो भी काम होते हैं उनके लिए वहाँ के निवासियों को बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, क्योंकि प्रशासन जो है वो छावनी परिषद द्वारा किया जाता है। तो जब ये ई छावनी से इसको जोड़ दिया जाएगा तो ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे, इसलिए इनको जो है इसमें जो दिक्कतें होती थी वो कम हो जाएंगी। छावनी परिषद को डिजिटल इंडिया कार्यक्रम के माध्यम से नागरिकों को बेहतर सुविधाएं मुहैया करने के उद्देश्य से लागू किया जा रहा है। बात करें छावनी परिषद की, छावनी परिषद को कैंटोनमेंट बोर्ड भी कहा जाता है। जिन क्षेत्रों में सेना रहती है तो वहां पर सैन्य छावनी परिषद या कैंटोनमेंट बोर्ड का गठन कर दिया जाता है और उस क्षेत्र का प्रशासन भी सैनिक छावनी परिषद द्वारा ही किया जाता है। उत्तराखंड में वर्तमान में कुल नौ छावनी परिषद हैं या कैंटोनमेंट बोर्ड हैं। इनमें से जो रानीखेत छावनी है इसकी स्थापना अठारह सौ उनहत्तर में अंग्रेजों द्वारा की गई थी। बढ़ते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना के तहत ऋण उपलब्ध कराने में उत्तराखंड का कौन सा जिला शीर्ष पर रहा है? ऑप्शन है देहरादून, नैनीताल, उधम सिंह नगर या हरिद्वार। सही आंसर है ऑप्शन सी, उधम सिंह नगर। मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना के तहत निर्धारित लक्ष्य के सापेक्ष अठहत्तर फीसदी आवेदकों को ऋण उपलब्ध कर उधम सिंह नगर जो है वो उत्तराखंड में शीर्ष स्थान पर रहा है। दूसरे स्थान पर पौड़ी जनपद है, जहां तिरसठ फीसदी आवेदकों को ऋण उपलब्ध कराया है। और इस मामले में अल्मोड़ा जिले का जो प्रदर्शन है वो सबसे कमजोर रहा है। यहाँ जितना लक्ष्य रखा गया था उसके सापेक्ष केवल पंद्रह दशमलव छह फीसदी आवेदकों को ही ऋण उपलब्ध कराया गया। फ्रेंड्स, जो ये मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना है ये उत्तराखंड के बेरोजगार युवाओं को स्वरोजगार उपलब्ध कराने के लिए 2015 में मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना ये शुरू की गई थी और हाल ही में पिछले वर्ष 28 मई 2020 से इसे उत्तराखंड में आने वाले प्रवासियों हेतु भी विस्तारित किया गया था। लॉकडाउन के कारण जो लोग बाहर से उत्तराखंड में आ रहे थे, उत्तराखंड के ही निवासी थे, बाहर से आ रहे थे, तो उनके लिए भी इसे विस्तारित किया गया।
अगला क्वेश्चन है, बालिका दिवस पर उत्तराखंड में एक दिन के लिए कौन मुख्यमंत्री बनेंगी? ऑप्शन है एकता बिष्ट, सृष्टि गोस्वामी, गरिमा जोशी या आरुषि निशंक। और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी सृष्टि गोस्वामी। हरिद्वार की सृष्टि गोस्वामी बालिका दिवस पर 24 जनवरी को एक दिन की मुख्यमंत्री बनेंगी। मुख्यमंत्री के तौर पर वह 24 जनवरी को उत्तराखंड में विकास कार्यों की समीक्षा भी करेंगी। फ्रेंड्स, बात करें सृष्टि गोस्वामी की तो ये बाल अधिकार संरक्षण आयोग द्वारा एक बाल सभा, बाल विधानसभा गठित की गई है और सृष्टि गोस्वामी उस बाल विधानसभा की मुख्यमंत्री हैं। ये दो साल से मुख्यमंत्री हैं वहाँ पर और वर्तमान में उत्तराखंड बाल अधिकार संरक्षण आयोग की जो अध्यक्षा है वो उषा नेगी हैं। ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, अक्सर पूछा जाता है। उत्तराखंड के विभिन्न विभागों के अधिकारी 24 जनवरी को एक दिन की मुख्यमंत्री सृष्टि गोस्वामी के समक्ष विभिन्न योजनाओं और विकास कार्यों की प्रेजेंटेशन देंगे। सृष्टि वर्तमान में बीएसएम पीजी कॉलेज रुड़की में बीएससी एग्रीकल्चर की छात्रा हैं और मई 2018 में वे उत्तराखंड बाल विधानसभा की मुख्यमंत्री बनी थी। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती को किस दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की है? ऑप्शंस हैं हिम्मत दिवस, भारत दिवस, पराक्रम दिवस या फिर सैन्य दिवस। और सही आंसर है ऑप्शन सी, पराक्रम दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की है। मोदी सरकार ने प्रतिवर्ष नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती 23 जनवरी यानी आज के दिन पराक्रम के दिवस के रूप, पराक्रम दिवस के रूप में मनाने का फैसला किया है। फ्रेंड्स, इस वर्ष नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती है। भारत सरकार द्वारा इसे राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर धूमधाम से मनाया जाएगा। नेताजी का जन्म 30 जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को ओडिशा के कटक में हुआ था। सुभाष चंद्र बोस एक भारतीय राष्ट्रवादी नेता थे और वह भारत को स्वतंत्र कराने की रणनीति निकल लेकर अप्रैल 1941 में जर्मनी पहुंचे थे सहायता के लिए। मई 1942 में नेताजी ने एडोल्फ हिटलर से मुलाकात की थी। जापानी समर्थन के साथ नेताजी ने भारतीय राष्ट्रीय सेना को आजाद हिंद फौज के नाम पर पुनर्निर्मित किया था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। गणतंत्र दिवस परेड में फाइटर प्लेन उड़ाने वाली पहली महिला पायलट निम्नलिखित में से कौन बनेंगी? ऑप्शंस हैं मोहना सिंह, शिवांगी सिंह, भावना कांत या अवनी चतुर्वेदी। और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, भावना कांत। भारतीय वायुसेना की महिला फाइटर पायलट भावना कांत 26 जनवरी 2021 को गणतंत्र दिवस परेड में भारतीय वायुसेना की झांकी का हिस्सा बनेंगी। साल 2020 में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के मौके पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने इंडियन एयरफोर्स की महिला पायलट्स में शामिल भावना कांत को नारी शक्ति पुरस्कार से भी सम्मानित किया था।
फ्रेंड्स, इस वर्ष गणतंत्र दिवस परेड में भारतीय वायुसेना की ओर से निकाली जाने वाली झांकी की जो थीम है, थीम होगा ये, वो है मेक इन इंडिया। भारतीय वायुसेना के अनुसार परेड में वायुसेना के कुल 38 विमान शामिल होंगे और इस बार गणतंत्र दिवस पर भारतीय एयरफोर्स का जो ब्रह्मास्त्र है राफेल विमान, यह पहली बार इस झांकी में शामिल किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गुजरात सरकार ने हाल ही में ड्रैगन फ्रूट का नाम बदलकर क्या रखने की घोषणा की है? ऑप्शन है कमलम फ्रूट, गेंदा फ्रूट, गुलाबी फ्रूट या सूरजमुखी फ्रूट। सही आंसर है ऑप्शन ए कमलम फ्रूट। देश और दुनिया में ड्रैगन फ्रूट के नाम से प्रचलित जो फल है, गुजरात में अब उसे कमलम फ्रूट के नाम से जाना पहचाना जाएगा। कमल जैसा दिखने के कारण गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी ने इस फ्रूट का नाम कमलम रखने की घोषणा की है। वर्तमान में जो इसका नाम है ड्रैगन फ्रूट, वो एक चाइनीज नाम है। भारत में गुजरात के कच्छ और दक्षिण गुजरात के नवसारी के आसपास के क्षेत्र में ड्रैगन फ्रूट की खेती की जाती है। इसका रंग लाल और गुलाबी होता है, कमल के फूल की तरह। और 26 जुलाई 2020 को जो प्रधानमंत्री मोदी का मन की बात कार्यक्रम हुआ था, तो उसमें इस फ्रूट की भी चर्चा उन्होंने की थी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस संगठन ने सीआरपीएफ को मोटर बाइक एंबुलेंस रक्षिता सौंपी है? ऑप्शन है इसरो ने, डीआरडीओ ने, भारतीय सेना ने या केंद्र सरकार ने। और सही आंसर है ऑप्शन बी, डीआरडीओ द्वारा सौंपी गई है। सुरक्षा बलों और आपातकालीन स्वास्थ्य सेवा प्रदाताओं के सामने आने वाली समस्याओं में तत्काल मदद हेतु डीआरडीओ द्वारा सीआरपीएफ को स्वदेशी मोटर बाइक एंबुलेंस रक्षिता सौंपी गई है। यह जो बाइक एंबुलेंस है, यह कम तीव्र संघर्ष वाले संग, इलाकों में घायलों को निकालने के दौरान जीवन रक्षक सहायता प्रदान करेगी। रक्षिता एक फिजियोलॉजिकल पैरामीटर मापने वाला उपकरण, वायरलेस मॉनिटरिंग क्षमता, ऑटो चेतावनी, हेड इमोबिलाइजर, सुरक्षा जैकेट और इसी तरह की और बहुत सारी आपातकालीन सुविधाओं से लैस एक एंबुलेंस है और इसका नाम रखा गया है रक्षिता। आज का दसवां और अंतिम क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया की पहली लचीली बुलेट प्रूफ जैकेट शक्ति किसके द्वारा विकसित की गई है? ऑप्शन है भारतीय सेना, डीआरडीओ, इसरो या फिर भारतीय रेलवे। सही आंसर है ऑप्शन ए, भारतीय सेना द्वारा विकसित किया गया है। भारतीय सेना के मेजर अनूप मिश्रा ने दुनिया की पहली यूनिवर्सल बुलेट प्रूफ जैकेट विकसित की है। लचीली बुलेट प्रूफ जैकेट है ये, फ्लेक्सिबल। इस स्वदेशी बुलेट प्रूफ जैकेट को नाम दिया गया है शक्ति। दुनिया के इस पहले फ्लेक्सिबल बॉडी आर्मर को महिला एवं पुरुष दोनों के ही द्वारा पहना जा सकता है।
फ्रेंड्स, अब बारी है पिछले वीडियो के दौरान पूछे गए क्वेश्चन की। ये क्वेश्चन था, राजा गरुड़ ज्ञानचंद को गरुड़ की उपाधि किसने दी थी? ऑप्शन थे शाहजहां ने, अकबर ने, फिरोज शाह तुगलक ने या फिर औरंगजेब ने। और हमारे व्यूअर्स में से जिन लोगों ने इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया उनके नाम है Suman Tamta, KT studio, Prince Parihar, Sumit Rawat, Nisha Goswami, Ajay Upadhyay, Anita Chand, Jaldeep Chauhan, Renu Goswami, Lalit Singh Bisht, Shailesh Arya, Kartikeya Rawat, Sonu Rauthan, Deepak Deep Bedwal, Ashok Kohli, Poonam Pant, Himanshu Singh Dhami, Ravindra Kumar, Naresh Panwar, Vijay Kashyap, Jyoti Bisht, Sudeep Rana, Himanshu Colony, Pallavi Singh Ojha, Kamal Kumar, Nilesh Kumar, Dipendra Singh Rawat, Lokesh Lohni, Joshi Sarita, Neeraj Kumar, Akshay Kandari, study 93, Hemraj Geda, Preeti Negi, Ravichandra Bhatt, Harshita Negi, Reena Rana, Ritika Goswami, Usha Dhami, Khatija Malik, Pinky Silori, Ragini Bhardwaj, Munish Kumar, Kalpana Chamoli, Shobha Shah, Maiswala Pathak, Laxman Singh Bisht, Sumit Singh, Lata Bisht, Sarita Gusai, Rajkumar Chauhan, Ghulam Farid, Ajay Joshi, Ravi Panwar, Saqib Hussain, Deepika Rawat, Pushkar Singh Negi, Varsha Singh, Ankit Kumar Arya, Lakhwinder Singh, Manoj Rawat, Shailja Negi, Hemchandra, Manjeet Bisht, Sahib Ahmad और वर्णिका शर्मा। फ्रेंड्स, आप सभी लोगों को बहुत बहुत बधाई और हार्दिक शुभकामनाएं। और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, फिरोज शाह तुगलक। रोहिल्ला आक्रमण के दौरान सहायता के लिए राजा ज्ञानचंद, जो चंद वंश के राजा थे राजा ज्ञानचंद, उन्होंने दिल्ली सल्तनत के बादशाह फिरोज शाह तुगलक से मुलाकात की थी और फिरोज शाह तुगलक द्वारा ही उन्हें गरुड़ की उपाधि प्रदान की गई थी। इसके पश्चात ज्ञानचंद द्वारा गरुड़ को अपना राजचिन्ह भी बनाया गया था। माना जाता है कि गरुड़ ज्ञानचंद के समय में ही प्रथम बार तराई भावर में चंदों का अधिकार हुआ। फ्रेंड्स, गरुड़ ज्ञानचंद जो थे उनके दरबार में दो प्रमुख सेनापति थे, एक का नाम था नीलू कठायत और एक का नाम जस्सा कमलेखी। ये आ, बहुत फेमस रहे थे और ये क्वेश्चन अक्सर परीक्षा में पूछा जाता है। नीलू कठायत को राजा द्वारा कुमैया खिलक की उपाधि भी प्रदान की गई थी। फ्रेंड्स, अब बारी है क्वेश्चन ऑफ the day यानी आज के क्वेश्चन की। आज का क्वेश्चन है, वर्तमान में राज्य में कितने नगर निगम हैं? ऑप्शन हैं चार, छः, आठ या फिर इनमें से कोई नहीं। फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का आंसर यदि आपको मालूम है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा ये भी हमें कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। वीडियो से रिलेटेड कोई सुझाव आपके पास है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। साथ ही यदि अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और कल यानी संडे को जिन लोगों ने भी टेस्ट पे अपीयर होना है ऑनलाइन टेस्ट में, तो तीन बजे Telegram channel UK study circle पर लिंक भेजिए, भेजा जाएगा, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।